इस इस सद्दाम फ्रॉम एक्सपोजिंग रियालिटी चैनल आज मैं सेमसंग नोट एड का रिव्यू करने वादा हूं इसके अंदर मैं आपको चार चीज़ें बताऊंगा कि इसके स्पेसिफिकेशन्स क्या हैं इसके प्लास पॉइंट कौन से हैं कौन कौन सी इसके अंदर जबर्दस फीचर्स हैं और इसके अंदर बैड कौन से हैं कौन से फीचर इसके अंदर बहुत पूर हैं और इसकी पराइस पाकिस्तान इंडिया और यूस के अंदर क्या क्या हैं तो यह सारी चीज़ें देखने के लिए आप ये वीडियो आकर तक देखिए और मेरा चैनल Exposing Reality को लाजमी सबस्क्राइब करके पहले के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकर आइदा आने वाली वीडियो आपको बरुबत मिल सकते हैं सबसे पहले बात करते हैं Samsung Galaxy Note 8 की Specifications की अगर मैं इसके बात करूं इसके वेट की तो ये 195 ग्राम इसका वेट है इसके अंदर SIM की मैं बात करूं तो इसमें 2G, 3G, 4G, 3G की सकती अगर मैं इसके प्रोसेसर की की बात करों तो इसका 2.3 Gigahertz, OctaCore है अगर मैं इसके डिस्प्ले की बात करूं तो इसके डिस्प्लेः six point three inch है इसके memory इसके नदर RAM six gb और है इसके अदर इसके अंदर camera की में बात करूँ तो जो main camera इसका back camera ये 12 me Soci और इसके front camera 8 with ऐसके अंदर अगर मैं इसके अंदर और इसकी functionality की बात करूं तो इसके अंदर Bluetooth है, GPS है, USB है, NFC है, data है, इसके अंदर इसके sensors की बात करूँ तो इसके अंदर Accelerometer, Gyro, Comcast, Proximity, Barometer, Heart Rate and Fingerprints हैं इसके अंदर Browser की मैं बात करूँ इसके अंदर HTML5 latest browser यानि इस mobile के अंदर इस note के अंदर हर किसम की latest websites perfectly open हो सकती हैं इसके अंदर अगर मैं इसके battery की बात करूँ तो 3300 mAh इसकी battery है, top time इसका up to 22 hours है और इसका music play का time up to 74 hours है और अगर मैं इसके plus point की बात करूँ तो इसके अंदर जो plus point जो मैंने देखे तो सबसे पहली बात इसके इसके अंदर 6 GB RAM है जो के बड़ी जबर्दस बात है कि जिस mobile के अंदर जितनी ज़्यादा RAM हो भी उसकी speed मुबाइल की उतनी ज़्यादा तेज हो जाएगी उसकी processing fast हो जाएगी उसकी performance बहुत जबर्दस हो जाएगी इसकी double sim है इसके अंदर यह बड़ी जबर्दस बात है कि आप इसके अंदर 2 sim में लगा सकते हैं प्रोसेसर इसका अच्छा है 2.3 GHz और इसका music जो time है play का वो 74 hours है यह plus point से और जो इसके अंदर bad point है कि जो मैंने देखे वह यह कि इसके अंदर battery बहुत लो है अगर आप देखें तो 3300 मिली अपेर अगर 6 GB RAM है इसका display size 6.3 है इसके अंदर तो 6.3 display के साथ यह ज्यादा battery consume करेगा RAM चापके ज्यादा है तो processing ज्यादा होगी इसलिए इसके battery बड़ी जल्दी खतम होगी तो इनको battery अच्छी लगान battery लेकिन उनने नहीं लगाई और इसके अंदर जो दूसरा bad point है इसके अंदर radio के option नहीं है कि आप इसके अंदर radio नहीं सुन सकेंगे और मैं camera की बात करूं तो camera भी इसके अंदर थोड़ा सा low है 12 Megapixel, 11,16 या 20 Megapixel इसके अंदर camera होना चाहिए था अगर मैं इसके price की बात price इस वक्त है वो एक लाख आठ हजार नो सब नानुए रपे यानि आलमोस्ट एक लाख नो हजार पे यानि 1,08,999 अगर मैं इसकी price इंडिया में देखू तो इसकी price इंडिया में 67,499 है 67,499 रपे और मैं dollar में बाग करूं तो इसकी dollar में price है 1,046 dollars